के साइस वन जी कोशेंट एन प्रूफ डाइट गीफ स्टो डीस मतलब हमको इससे सॉल्व करना है और इसके बराबर लाना है लेफ्ड एंड साइड सु राइट हैंड साइड हमें करके दिखाना तो हम लोग क्या करेंगे लेफ्ड साइड लेंगे इसको root 2 बना देंगे कैसे करेंगे देखो तो सबसे पहले हम लोग यह लिख लेते हैं question अपना हमारे पास यह है bracket में 8 ठीके power है minus 2 by 3 multiply 2 power 1 by 2 multiply 25 power में है minus 5 by 4 ठीक bracket close अब यहां पर यह के डिवाइड में फिर से यहां पर आओ यहां पर 32 power है minus 2 by 5 into 125 power minus 5 by 6 bracket close ठीक है अब हमें क्या इसको solve करना है और root 2 बना देना है तो सबसे पहले यह दो यहां पर लिखा हुए 8 minus 2 by 3 ठीक है minus है ना यह power हमारा minus में तो यह देखो 8 को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं 8 को हम लोग लिख सकते हैं 8 equals to 2 की power 3 क्योंकि जब 2 को 3 times multiply करोगे ऐसे तो क्या होगा 2 2 जा 4 4 2 जा 8 तो 8 आ जाएगा तो हम लोग इसकी जगह में लिख दे 2 का क्यूब ठीक है तो यहां पर 2 क्यूब लिख देते हैं 2 क्यूब ठीक है अब यहां पर क्या है हमाई पास पावर है पहले से पावर क्या दिए 2 multiply में है इसके आ जाएगी minus 2 by 3 इतना समझ गए दो 8 को हमने convert कर दिया 2 की पावर 3 में 2 की पावर 3 लिखा अब इसके साथ क्या है ऑफ दिए पावर हमारी वो इसके साथ multiply में आ जाएगी 3 के साथ माल्टिप्लार में यहांपर टू और यहां पर 1 बई 2 इसको यहां पर आ से लिखो इन्टू माइनस 5 बाइ 4 ठीक है ब्रैकेट क्लोज अब यहां पर डिवाइट में आजाओ यहां पर है 32 और माइनस 2 बाइ 5 तो 32 की जगर भे हम लोग क्या लिख सकते हैं 2 पावर लिख दो 5 इन्टू माइनस 2 बाइ 5 इन्टू 125 माइनस 5 बाइ 6 125 माइनस 5 बाइ 6 को हम लिख सकते हैं 5 की पावर यहां पर लिख देंगे 3 इन्टू माइनस 5 बाइ 6 यह दो करना आता होगा देखो कैसे हमने इसमें क्या किया कि इसकी हमने पावर देखी ठीक है फिर हमने इसको hazır Swami करने कोςिस की ki इसके power जैसे ही यह बना दे जैसे इसको हमने solve किया तो इसकी power क्या आगे? 3 आगे फिर इसमें तो ऐसे रहने दिया इसमें भी हमने को पया मगर ऐसा नहीं हो पाए कि 4 आजा तो हमने क्या क्या 5 की power 2 करती है शीब हमने यह से क्या 32 के factor निकाले, LCM लेकर, factor निकाले, फिर देखा, कि इसकी power 5 आ सकती है, 2 की power 5, तो इससे क्या होगा, कि हमारा ये 5 से 5 ये cancel हो जाएगा, 3 से 3 ये cancel हो जाएगा, और 2 से 4 cancel हो जाएगा, ठीक है, और 3 से 5 से ये cancel हो जाएगा, तो अब हमारे पास देखो, क्या बच रहा है, bracket में, 2, power क्या है, minus 2, चीक है, multiply, 2, 1 by 2, multiply, 5, power में क्या है, minus 5 by 2 बच रहा है, ठीक, bracket close, divide करो, यहाँ पर, और यहाँ पर हमारे पास 2 की power बचेगी, हमारे पास, minus 2, multiply, और यहाँ पर हो जाएगी, 5 की power, minus 5 by 2, चीक है, इतना हमारे पास है ये, अब हम लोग क्या करते हैं, तो ये divide म जाते हैं, दो ऐसे, divide में है न, तो इसको मतलब divide ही करना है, तो हम लोग यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं, दो यहाँ लिखा हमने, 2 minus 2, ओके, अब दो यहाँ पर है 2, और यहाँ बाइ 2, 1 by 2 का मतलब होता है, root, ठीक है, root 2 लिख सकते है, 2 है, यहाँ पर, यहाँ पर क्या divide है, तो divide है यहाँ पर, इसको हम डिवाइट कर रहे हैं, तो यहाँ लिखा, 2 minus 2, into 5 minus 5 by 2, दो दो 2 से, 2 cancel हो गया, इससे यह cancel हो, हमारे पास बचा क्या, root 2, और हमको proof क्या करना दा, right hand side equals to left hand side, दो राइट hand side हमारे पास यह था, left hand side, sorry, right hand side में root 2 था, और left hand side से हमने root 2 find कर ल left hand side, left hand side equals to right hand side, hence proof, answer, okay, question 2 में भी हमें left hand side equals to right hand side लाना है, मतलब इसको solve करके हमें इसके बराबर लाना है, 65 upon 16 लाना है, तो सबसे पहले इसमें आजाओ, ठीक है, इसको हमें solve करना है, तो यहाँ पर दिया है 64 divided 125, यहाँ पर power में है, minus 2 by 3, ठीक है, तो अब हम लोग 64 of 125 को ऐ कैसे solve करेंगे, कि इसकी power हमारे 3 मिल जाए, क्योंकि यहाँ पर भी 3 है, तो इससे क्या होगा, हमें power से power कट जाएगी, easy हो जाएगी, तो कैसे करेंगे, यहाँ पर 64 हमाई पस, तो 64 को factor निकालो, तो 4 से चला जाएगा यह, 4 से करोगे, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, 4, 4 जाएगा, 4, 1 जा 4, ठीक है, फिर यहाँ पर 24 बच जाएगा, तो 4, 6 होगा, फिर से 4 से करो, फिर 4 से, फिर 4 से यहाँ पर 1 आ जाएगा, ठीक है, इतना हुआ यहाँ पर, तो इसका मतलब क्या हुआ, हम लोग 64 को ऐसे लिख सकते है, 4 की power 3, क्योंकि यह हमारे पर 3 बार आ र 125 को हम लोग ऐसे लिख सकते है, 5, 5 से करोगे, तो 5, 5, 25 हो जाए, ठीक है, पहले तो 5, 2, 10, फिर 5, 25, 5 से करो, तो फिर 5, फिर 5, फिर 1, तो 125 को हम लोग ऐसे लिख सकते है, 5 क्यूब, ठीक है, समझ गे इतना, तो Q भी क्यों ला रहा है, इसमें दोगों हम 2 से भी तो कर सकते तो क्यूब कीव tentang क्यों कि Hemma Rokus से क्योब केंसिल हो जाइगा ठीके तो यहाँ पर दिखो यहां पर इसे लेकिन इसको आई कि यह हमारे पाफ प्रक्ट मैं यहां पर हमने कर दिया ए में एक फमैदे कीव whole cube, जब हमने इसको ऐसे solve किया, तो यहाँ पर हमारे पास आया था 4 cube, divide में 5 cube, ठीक है, अब इसको हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, एक bracket में कर दिया, 4 by 5, और यहाँ पर whole cube कर दिया, इसका मतलब यह हुआ कि इसमें भी cube लगा हुआ है, इसमें भी cube लगा हुआ है, ठीक है, तो हमें direct इसमें ऐसे लिखा, into यहाँ पर है, minus 2 by 3 तो 3 से 3 हमारा cancel हो गया, इसलिए हमने ऐसा number find किया था, जिसका cube होने पर हमारे पर यही मिल ला हूँ, प्लस, अब इसमें आजा हूँ, यहाँ पर 256, तो 4 को 4 time multiply करोगे, तो 256 आता है, और 5 को 4 time multiply करोगे, तो 6 25 आता है, तो 4 by 5 करो, और यहाँ पर पार आ जाएगी 4, चीक है, और into 1 by 4 कर दो, तो 4 से 4 फिर से cancel, यहाँ पर plus, अब इसमें आ जाए, देखो, यहाँ लिखा हूँ गया है, root 25, अभी हमने पहले बाले question में क्या किया था, यहाँ पर हमारे पास आया, 5 था, और 1 by 2 था, अब 1 by 2 को हमने ऐसे लिख दिया था, 5 root, root 5 लिख दिया था, और अब यहाँ पर है root 25, तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते है, 25 1 by 2, ठीक है, तो root का मतलब होता है, 1 by 2 पार में, ठीक है, तो यहाँ पर हमने लिख दिया, 25 1 by 2 और divide में हमारे पास आगया, 3 है, root 64, तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते है, 64 और 1 by 3, देखो, यहाँ पर क्या 3 root है ना, तो यहाँ पर हम लोग 3 root को लिख सकते है, 1 by 3, कमज़ गे इतना, आप इसको solve करते है, यहाँ पर हमारे पास आगया, 4 by 5, bracket close, यहाँ पर minus 2, plus, यहाँ पर 1, divide में हमारे पास है, 4 by 5, ठीक है, और यहाँ पर 1 है, तो इसकी power 1 लगा दोगे, तो कोई फरक ने पड़ता, उससे, plus, यहाँ पर 2, 2, दोखो, यहाँ पर है 25, ठीक है, 25, 1 by 2 है न, तो यहाँ पर 25 का हम लोग ऐसे लिख सकते है, 5 का square, लिख सकते है, तो यहाँ पर हमने ऐसे लिख दिया, तो यहाँ पर लिखा हमने, 5 square, और यहाँ पर power लगी हुई पहले से, 1 by 2, तो 2 से 2 cancel, divide में यहाँ पर 64, 64 का हम लोग लेख सकते हैं, 4, 4 का cube, जैसे हमने यहाँ पर किया था, ठीक है, तो यहाँ पर हो गया, 1 by 3, तो 3 से 3, फिर से cancel हो गया, यहाँ बज़िए 5, यहाँ बज़िए 4, अब इसको sort करो, यहाँ पर आ गया हमारे पास, 4 by 5, यह minus 2 है, minus 2 से अब हम लोग इसे plus का 2 बनाएंगे, तो plus का 2 करने के लिए हम लोग इसे क्या करेंगे, 5 को उपर भिज़ देंगे, और 4 को नीचे, मतलब रहिसी प्रोकल कर देंगे, तो यह हमारा minus से plus हो जाएगा, ठीक है, plus, अब यहाँ पर है क्या, 4 by 5, ठीक है, तो 5 को उपर भिज़ दो, तो 5 को उपर भिज़ दिया, और 4 नीचे होगे, तो 5 by 4 होगे, 5 हमारा इसके साथ चला गया, plus, और यहाँ पर क्या बचला है, 5 by 4, ठीक है, अब देखो, यहाँ पर, सब हमारे 5 by 4, 5 by 4, 5 by 4 आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर स्क्वार है, तो इसका स्क्वार हम लोग सॉट कर ले, तो इसमें स्क्वार जब खुलेगा प्रैकेट, तो 5 का स्क्वार क्या होगा, 25, और 4 का स्क्वार हो जाएगा, 16, plus, 5 by 4 लिखा हमने, और यहाँ पर, प्लस, 5 by 4 कर दिया, अब इसको LCM ले लो, LCM हमारे पास 16 आ जाएगा, ठीक है, अब 16 को इससे डिवाइड करो, 1 आएगा, 1 को उपर मल्टिप्लाइगा, 25, 5 को 16 से डिवाइड करो, तो क्या जाएगा, हमारे पास, 4 को इससे डिवाइड करो, 16 से, तो 4 जाएगा, 4 को उपर मल्टिप्लाइगा, तो 20, और सेम यहाँ पर भी 20 आ जाएगा, इन सब को प्लेस करो तो क्या आ जाएगा, 65 डिवाइड में हमारे पास 16, और हमें क्या प्रूफ करना था, 60 बाइड बाइड 16, ठीक है, 65 बाइड 16, ठीक है, इसी का तीसरा पारट है, अब इसमें, दोखो, क्या है, seven दिया हुआ है, और ब्रैकेट में 81 पावर, 1 भाइव फोड है, इसकी भी पावर 1 भाइव फोर है, और इस ब्रैकेट में 1 भाइव 4 है, यहाँ पर फोर है, अब हमें इसको solve करके, इसके बराबर लाना मतलब left hand side equal to right hand side करना है ठीक है यही हमें प्रूफ करना है अब इसको हम लोग कैसे solve करें देखो यहां पर हमें दिया हुआ है bracket में 7 ठीक है और यहां पर है हमारे पास 81 है ना 81 है इसकी पार दिये 1 by 4 तो 81 को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं देखो यहां पर इ तो इससे यह हुआ कि 81 को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं 3 की पार 4 लिख सकते हैं क्योंकि 3 को जब 4 टाम multiply करोग तो 81 फिल्स रहा जाएगा तो हमने यहां पर 81 को लिख दिया 3 की पावर 4 और into 1 by 4 ठीक है इससे क्या हुआ हमारा 4 से 4 cancel हो गया है यहां पर plus plus लिखा 256 256 हमें पता क पावर 4 अभी हमने दूसरे ही कोश्चन में किया था सेकंड वाले पार्ट में इसके इसकी पावर 4 किया into 1 by 4 किया ठीक है ट्रैकेट क्लोज करो 1 by 4 और यहां पर 4 ठीक है अब देखो यहां पर हमारा पास क्या बचा है सिर्फ यहां पर हमारा पास 7 और अंदर हमारा पास प्लस करो तो क्या जाएगा 7 आजाएगा 7 आजाएगा तो इसको करते हैं सौल यहां पर आया 7 और इस दोनों को हमने सौल किया तो यहां पर हमारा पास आगया 7 प्लस करने पर यह इसकी पार है 1 by 4 और यहां पर है 4 अब जो यह 4 लगा है ना इसका मतलब यह जो इसमें भी प इसमें आजो यह multiply में इसी एक साथ तो यहां लिख दिया 7 और इसमें पहले से पावर है 1 by 4 1 by 4 लिखा फिर यह भी आ गया तो इन्टू 4 हो गया ठीक है 4 जो 4 cancel हो गया अब यहां पर तो यहां पर हमें प्रस क्या बचा 7 पावर 4 7 की पावर 5 जब आप 7 को 5 टैम मल्टिप्लाइ करोगे तो आपके बाद 16807 आ जाएगा और यही हो जाएगा आपना अंसर लेफ्ट हैंड साइड एक्वस्टी हो जाएगा राइट हैंड साइड ओके तो आज ही लिए बस इतना ही मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में